हलो press वेलकम बेक्टी सूचे आज हम आपको कुछ िस्कूछन के बारे में बताते हैं कि कौण सी स्क्रीन होती है और वारंटी में किस तरह से कवर हो पता है वारंटी के लिए हमारी इस इस्न में क्या तो सबसे पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा इसकिन कितने परकार की होती है इसकिन तीन परकार की होती है हमारे पास में 15-6-3-spin, 15-6-normal और 15-6-4-spin तो यह एक इसकिन 15-6-spin के साइज में 3 तरह की स्क्रीन होती है फिर यह एक साइज आ जाता है 14-0-1-spin, यह भी सेम वही होती है नॉर्मल पेपर 30-spin और पेपर 40-spin, फिर आता है 13-3-spin, 13-3-spin में स्क्रीन होती है यह भी साइज वही होती है, इसमें mostly screen 40-spin की ही screen आती है इसमें 30-spin screen बहुत कम आती है 13-3-spin में फिर आती है हमारी पास 11.1 की screen आती है और 10.1 की screen आती है तो इस परकार कई तरह की screen आती है, तो हम आपको वीडियो के माध्यम से बताना चाहरे थे कि हम warranty कैसे cover करते है, इस screen में आपकी यदि आपकी warranty, यह laptop warranty में है तो screen में क्या condition होगी, कि यह warranty में होगी या नहीं होगी आपकी नॉर्मल में होता है, हम देखते हैं कि कुछ physical होता है, इस screen में physical वैसे तो नजर नहीं आता है physical हमारा liquid जो होता है, liquid फैल जाता है, उसको हम liquid damage बोलते हैं उस condition में हमारी screen की warranty नहीं होगी और आपका इस जो दूसरी condition होती है, कि आपकी screen में कुछ breakage बगेरा, कुछ liquid damage बगेरा नहीं आ रहा है तो हमारी warranty होती है, जैसे कि मैं अब इस world video के माध्यम से आपको दिखाऊंगा कि क्या condition इस screen की होती है तो warranty होगी और किस condition में नहीं होगी तो warranty नहीं होगी मैं आपको अभी screen दिखाऊंगा, light के सामने लगा कि कि इस condition में यदि हमारी screen होगी तो हमारी warranty नोर्मल में ही cover हो जाएगी अब आप यह देखो यहाँ पे, पूरा focus देखो तो screen में कोई आपको कोई दाग दबा या कुछ भी नजर नहीं आ रहा है, इस screen हमारी plan है अब यहीं में आपको दूसरी screen यहीं दिखता हूँ इस तरीके में आप screen देखोंगे, यह आपको physical damage नजर आ रहा है यह क्या होता है, इसमें liquid होता है, जो फैल जाता है, जिस वज़े से काले काले दब्बे पड़ जाते है और हमारी screen नहीं warranty में cover होती है एक इस तरीकी भी condition होती है हमारी screen में यह आप यहाँ पर dot देखोंगे, इस तरह के gold dot बन जाते हैं तो भी हमारी screen warranty में cover नहीं होगी उस condition में हमें यदि यह हमारी damage, liquid damage वाली condition होती है तो उसमें हमें physical damage की warranty लेनी होती है physical damage में cover company अलग से करती है, उसका extra charge होता है जो मैं आपको बताना चारह हूँ, यदि आपको physical damage वैसे में हमारे इसाब से आपको physical damage की warranty लेनी चाहिए screen आज कल paper LED होगी है, बहुत पतली-पतली होगी है थोड़ा भी pressure पड़ता है, तो हमारी screen breakage हो जाती है तो इसलिए आपको physical damage की warranty आपके laptop में cover होनी चाहिए यही हम आपको बताना चारहे थे वीडियो के माध्यम से प्लीज कमेंट बॉक्स में अवस्चे बताए आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमारे वीडियो को जाद जाद लाइक करें, सेर करें थैंक